C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है तक्षा साथ की गणित की पाठ्य पुस्तक का ध्वनी पाठ अध्याए पांच रेखा एवं कोण प्रिष्ठ एक सौपांच पांच दशमलवेक रेखा आप पहले से ही जानते हैं कि किसी दिये हुए आकार में विभिन रेखाएं, रेखा खंडों एवं कोणों की पहचान कैसे की जाती है क्या आप निम्नलिखित आकृतियों में विभिन रेखा खंडों एवं कोणों की पहचान कर सकते हैं आकृती पांच दशमलवेक यहाँ चार अलग-अलग आकृतियां दी गई हैं क्या आप यह भी जान सकते हैं के निर्मित कोन, निून कोन, अथवा अधिक कोन, अथवा समखोन हैं? स्मरण कीजिए के एक रेखा खंड के दो अंत बिंदु होते हैं यदि हम इन दो अंत बिंदुओं को अपनी अपनी दिशाओं में अपरिमित रूप में बढ़ाते हैं, तो हमें एक रेखा प्राप्त होती है इस प्रकार हम कह सकते हैं के एक रेखा का कोई अंत बिंदु नहीं होता है दूसरी तरफ स्मरण कीजिए के किरण का एक अंत बिंदु नाम थह प्रारंभिक बिंदु होता है उदाहरण थह नीचे दी हुई आकरितियों को देखिए आकरिती पांच तशमलव दो और यहां हमारे पास तीन अलग-अलग आकरितियां है प्रिष्ठ एक 106 यहां आकरिती 5.21 रेखा खंड आकरिती 5.22 रेखा एवं आकरिती 5.23 एक किरण को दर्शाती है सामानित है एक रेखा खंड PQ को संकेत PQ जिसके उपर एक रेखा खंड का चिन है रेखा AB को संकेत AB जिसके उपर दोनों दिशाओं में बढ़ रही रेखा का चिन है एवं किरण OP को संकेत OP जिसके उपर एक दिशा में बढ़ती रेखा किरण का चिन है अपने द्यनिक जीवन से रेखा खंडों एवं किरणों के कुछ उदाहरण दीजिए और उनके बारे में अपने मित्रों से चर्चा कीजिए पुनह स्मरण कीजिए के रेखाएं अथवा रेखा खंडों के मिलने पर कोण निर्मित होता है उपर युक्त आक्रितियों आक्रिती 5.1 में कोणों यानि कॉर्नर्स को प्रेक्षित कीजिए जब दो रेखाएं अथवा रेखा खंड किसी बिंदु पर प्रतिछेद करते हैं तो इन कोणों का निर्मान होता है उदाहरण थह दी हुई आक्रितियों को देखिए आक्रिती 5.3 यहाँ दो आक्रितियां दी गई हैं आक्रिती 5.3.1 में रेखा खंड AB एवं BC कोण ABC का निर्मान करने के लिए एक दूसरे को बिंदु B पर प्रतिछेद करते हैं और रेखा खंड BC एवं AC कोण ACB का निर्मान करने के लिए एक दूसरे को C पर प्रतिछेद करते हैं इत्यादी जबके आक्रिती 5.3.2 में रेखाएं PQ एवं RS एक दूसरे को बिंदु O पर प्रतिछेद करती हैं जिससे कोण POS, SOQ, QOR और ROP निर्मित होते हैं कोण ABC को संकेत ABC और उससे पहले कोण का चिन हैं द्वारा निरुपित किया जाता है इस प्रकार आक्रिती 5.3.1 में निर्मित तीन कोण कोण ABC, कोण BCA एवं कोण BAC हैं और आक्रिती 5.3.2 में निर्मित चार कोण कोण POS, कोण SOQ, कोण QOR एवं कोण POR हैं आप पहले से ही अध्ययन कर चुके हैं कि नियून कोण, अधिक कोण, अथवा सम कोण के रूप में कोणों का वरगी करण कैसे किया जाता है टिपणी कोण ABC के माप के संदर्भ में M, कोण ABC को साधारन थह, कोण ABC के रूप में लिखेंगे प्रकरण से यह बात स्पष्ट हो जाएगी कि हम कोण के संदर्भ में, अधिवा इसके माप के संदर्भ में बात कर रही हैं प्रयास कीजिए अपने आस पास दस आकृतियों को सूची बद्ध कीजिए और उनमें पाय जाने वाले नियून कोणों, अधिक कोणों एवं सम कोणों की पहचान कीजिए 5.2 संबंधित कोण 5.2.1 पूरक कोण जब दो कोणों के मापूं का योग 90 डिगरी होता है तो ये कोण पूरक कोण यानी कॉम्पलिमेंटरी अंगल्स कहलाते हैं प्रिष्ठ 107 आकृति 5.4 यहां चार कोण दिये गए हैं एक 30 डिगरी का कोण, दो 60 डिगरी का कोण, क्या ये दो कोण पूरक कोण हैं? हाँ 3. 35 डिगरी का कोण 4. 65 डिगरी का कोण क्या ये दो कोण पूरक कोण हैं? नहीं जब दो कोण पूरक होते हैं, तो इन में से प्रत्येक कोण, दूसरे कोण का पूरक कहलाता है उपर युक्त आरेक, यानि आकृति 5.4 में 30 डिगरी का कोण, 60 डिगरी के कोण का पूरक है और विलोम्थभ सोचिये, चर्चा कीजिये, एवं लिखिये 1. क्या दो निवन कोण एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं? 2. क्या दो अधिक कोण एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं? 3. क्या दो सम कोण एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं? प्रयास कीजिए एक, निम्नलिखित कुणों के युग्मों में कौन से पूरक हैं? आकृती पाँच दशमलव पाँच यहां हमारे पास चार अलग-अलग जोड़े दिये गए हैं जिनमें कुणों के माप साफ तौर पर स्पष्ट हैं एक, सत्तर डिग्री और बीस डिग्री का कोण दो, पिछहत्तर डिग्री और पचीस डिग्री का कोण तीन, अढ़तालीस डिग्री और बावन डिग्री का कोण चार, पैंतीस डिग्री और पच्पन डिग्री का कोण 2. निम्नलिखित खोणों में प्रत्येक के पूरक का माप क्या है? 1. पैंतालीस दिग्री 2. पैंसट डिग्री 3. एकतालीस डिग्री 4. चववन डिग्री 3. दो पूरक खोणों के मापूं का अंतर 12 डिग्री है कोणों के माप ग्यात कीजिए प्रिष्ठ 108 5.2.2 संपूरक कोण आईए कोणों के निम्नलिखित युग्मों को देखते हैं आक्रिती 5.6 यहां हम कोणों के चार अलग-अलग युग्मों को देख पा रहे हैं जिनमें उनके माप स्पष्ट है कोणों का योग एक सावस्सी डिग्री पाया जाता है कोणों के ऐसे युग्म संपूरक कोण यानी सप्लिमेंटरी अंगल्स कहलाते हैं जब दो कोण संपूरक होते हैं तो उनमें से प्रत्येक कोण दूसरे कोण का संपूरक कहलाता है सोचिए, चर्चा कीजिए, एवं लिखिए एक, क्या दो अधिक कोण संपूरक हो सकते हैं? दो, क्या दो नियून कोण संपूरक हो सकते हैं? तीन, क्या दो सम कोण संपूरक हो सकते हैं? प्रयास कीजिए एक, आकरिती 5.7 में संपूरक कोणों के युग्म ग्यात कीजिए यहां चार अलग-अलग युग्म दिये गए हैं, जिनमें कोणों के मापस फष्ट हैं एक, 110 डिग्री और 50 डिग्री का कोण दो, 105 डिग्री और 65 डिग्री का कोण प्रिष्ठ, 109 तीन, 50 डिग्री और 130 डिग्री का कोण चार, 45 डिग्री और 45 डिग्री का कोण दो, निम्नलिखित कोणों में प्रत्येक के संपूरक का माप क्या होगा एक, 100 डिग्री, दो, 90 डिग्री, तीन, 55 डिग्री, चार, 125 डिग्री तीन, दो संपूरक कोणों में बड़े कोण का माप छोटे कोण के माप से 44 डिग्री अधिक है खूणों के माप ग्यात कीजिए पांच दशमलव दो, दशमलव तीन, आसन खूण निम्नलिखित आकृतियों को देखिए यहां दो आकृतियां दी गई हैं जब आप एक पुस्तक को खोलते हैं तो यह उपर युक्त आकृति की तरहा दिखाई देती है A और B में हम कोणों का एक ऐसा युग्म पाते हैं, जिसमें एक कोण दूसरे के साथ सनलगन है किसी कार के स्टियरिंग वील को देखिए वील के खेंदर बिंदु पर तीन कोण पाय जाते हैं, जिनमें से प्रत्येक कोण दूसरे के साथ सनलगन पाया जाता है आक्रिती पांच दशमलवाट दोनों शीर्षों A और B पर हम पाते हैं कि कोडूं का एक युग्म एक दूसरे से सनलगन रखा गया है ये कोड इस प्रकार हैं कि एक उनका एक उभई निष्ठ शीर्ष है दो उनमें एक उभई निष्ठ भुजा है और तीन जो भुजाएं उभई निष्ठ नहीं है वे उभई निष्ठ भुजा के एक-एक तरफ है कोणों के ऐसे युग्म आसन्न कोण यानी Adjacent Angles कहलाते हैं आसन्न कोणों में उभाय निष्ठ शीर्ष एवं उभाय निष्ठ भुजा होती है परन्तु कोई भी अंतह बिंदु उभाय निष्ठ नहीं होता है प्रिष्ठ 1110 प्रयास कीजिए एक क्या एक और दो से अंकित कोण आसन्न हैं? आकृती 5.9 एक से चार तक यदि ये आसन्न नहीं हैं तो बताए क्यों? यहां पांच आकृतियां दी गई हैं प्रत्यक आकृती कोण एक और कोण दो में विभाजित है दो आकृती 5.10 में क्या निम्न लिखित कोण आसन्न हैं? A. कोण AOB और कोण BOC B. कोण BOD और कोण BOC अपने उत्तर की पुष्ठी कीजिए आकृती 5.10 इस आकृती में कोण AOB, कोण BOC, कोण COD, कोण BOD, कोण AOC बन रहे हैं? आपको प्रश्न के अनुसार उत्तर देना है सोचिए, चर्चा कीजिए, एवं लिखिए 1. क्या दो आसन्न कोण संपूरक हो सकते हैं? 2. क्या दो आसन्न कोण पूरक हो सकते हैं? 3. क्या दो अधिक कोण आसन्न कोण हो सकते हैं? चार, क्या एक न्यून कोण अधिक कोण का आसन हो सकता है? पांच दशमलव दो दशमलव चार, रैखिक युग्म एक रैखिक युग्म यानी लिनियर फेर, ऐसे आसन कोणों का युग्म होता है, जिनकी वे भुजाएं, जो उभय निष्ठ नहीं हैं, विपरीत दिशा में किरणे होती हैं. आक्रिती पांच दशमलव ग्यारह एक और दो यहां दी गई हैं. क्या खोण एक, कोण दो, एक रैखिक युग्म हैं? नहीं. क्यों? प्रिश्ठ एक सौग्यारह एक सावस्सी डिग्री हो जाता है. रैखिक युग्म के कोण सम्पूरक होते हैं. क्या आपने अपने आसपास में रैखिक युग्म के मॉडलों पर ध्यान दिया है? सावधानी पूर्वक नोट कीजिए, कि सम्पूरक कोणों का युग्म, रैखिक युग्म तभी बनाता है, जब प्रत्येक को दूसरे के आसन रखा जाए. क्या आप अपने डैनिक जीवन में रैखिक युग्म के उदाहरन पाते हैं? सब्जी काटने वाले पट को प्रेक्षित कीजिए. आकरिती 5.2. क्या आप कह सकते हैं कि काटने वाला ब्लेड पट के साथ रैखिक युग्म बनाता है? एक सब्जी काटने वाला पट. काटने वाला ब्लेड पट के साथ कोणू का एक रैखिक युग्म बनाता है? एक पेन स्टैंड. पेन स्टैंड के साथ कोणू का एक रैखिक युग्म बनाता है? फिर से pen stand देखिए आकरिती 5.1-2 क्या आप खेह सकते हैं कि pen stand के साथ रैखिक युग्म बनाता है? सोचिए, चर्चा कीजिए, एवं लिखिए 1. क्या दो नियून कोण एक रैखिक युग्म बना सकते हैं? 2. क्या दो अधिक कोण एक रैखिक युग्म बना सकते हैं? 3. क्या दो सम कोण एक रैखिक युग्म बना सकते हैं? प्रयास कीजिए, बताए, कोणों के निम्न लिखित युग्मों में से कौन सा रैखिक युग्म बनाता है? अकरिती 5.1-3 यहां खोणों के चार युगम दिये गए हैं. 1. इस आकरिती में दो कोण हैं, 40 डिग्री और 140 डिग्री. 2. इस आकरिती में दो कोण हैं, 60 डिग्री और 90 डिग्री. 3. इस आकरिती में दो अलग-अलग कोण हैं, 90 डिग्री और 80 डिग्री. चार इस आक्रिती में दो कून हैं 65 डिग्री और 115 डिग्री अभी आप सुन रहे थे कक्षा साथ की गनित की ध्वनी पाथ्य पुस्तक कारिक्रम समनवयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश वाचनस्वर गौरव मारवा तकनी की समनवयक बटिलांग लिंगडो तकनी की सहायक विकास सांगवान निर्मान सहयोग सौम्या मलिक निर्देशन व निर्मान विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत